झारखंड खंड खंड राजनीति हुई प्रचंड। 23 साल में 13 CM, तीन बार लग गया राष्ट्रपति शासन। झारखंड के तेरहवें CM के रूप में 4 जुलाई गुरुवार को हेमंत सोरेन के शपथ लेने के बाद राज्य में जो नई सरकार अस्तित्व में आई है, उसकी अधिकतम उम्र छह महीने होगी। झारखंड की मौजूदा विधानसभा का कार्यकाल 5 जनवरी 2025 को पूरा हो रहा है। संभावना व्यक्त की जा रही है कि हरियाणा और महाराष्ट्र के साथ झारखंड में भी अक्टूबर में ही विधानसभा चुनाव हो सकता है। ऐसा होने पर इस सरकार का कार्यकाल तीन से चार महीने ही होगा। इसके पहले 2 फरवरी को चंपई सोरेन की अगुवाई में बनी सरकार का चैप्टर महज एक सौ बावन दिनों में ही क्लोज हो गया। हकीकत यह है कि भारत के नक्शे पर 28वें राज्य के रूप में 15 नवंबर 2000 को अस्तित्व में आया झारखंड राजनीतिक अस्थिरता की प्रयोगशाला बनकर रह गया है। तकरीबन 23 साल 8 माह की उम्र वाले इस सूबे में अब तक 13 CM बने और तीन दफा राष्ट्रपति शासन लगा है। CM के तौर पर हेमंत सोरेन ने अपनी तीसरी पारी शुरू की है। उनका अब तक का कुल कार्यकाल तकरीबन पांच साल एक सौ निन्यानबे दिन का रहा है। वह आगामी विधानसभा चुनाव तक इस पद पर बने रहे तो उनके कार्यकाल में कुछ और दिनों का इजाफा हो जाएगा। झारखंड में मुख्यमंत्रियों का औसत कार्यकाल लगभग डेढ़ साल का है। एकमात्र रघुवर दास ऐसे CM रहे जिनकी सरकार ने 2014 से 2019 तक अपना कार्यकाल पूरा किया। 2019 में हुए विधानसभा के चुनाव के बाद से अब तक राज्य में तीन सरकारें बन चुकी हैं। झारखंड के नाम ही यह नायाब राजनीतिक रिकॉर्ड भी है कि यहां निर्दलीय विधायक मधु कोड़ा भी मुख्यमंत्री रहे हैं। वह लगभग दो साल तक इस पद पर रहे। हेमंत सोरेन के पिता और झारखंड मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष शिबू सोरेन भी तीन बार मुख्यमंत्री बने, लेकिन कभी कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए। मुख्यमंत्री के तौर पर अपने पहले कार्यकाल में वे सिर्फ 10 दिन ही इस कुर्सी पर बैठ पाए थे। वर्ष 2000 से 2014 के बीच झारखंड में पांच मुख्यमंत्रियों के नेतृत्व वाली नौ सरकारें बनी तथा तीन बार राष्ट्रपति शासन लगा। इस दौरान बाबूलाल मरांडी, अर्जुन मुंडा, शिबू सोरेन, मधु कोड़ा और हेमंत सोरेन बारी बारी से CM बने और उनका औसत कार्यकाल लगभग पंद्रह महीने रहा। राज्य के पहले CM बाबूलाल मरांडी का कार्यकाल लगभग दो साल तीन महीने रहा था।
पूरी मजबूती के साथ और अकाउंटेबिलिटी के साथ एक।
अर्जुन मुंडा तीन बार CM बने और उनका कुल कार्यकाल छह साल से कुछ कम रहा। झारखंड ने कुल 645 दिनों के लिए तीन बार राष्ट्रपति शासन भी देखा है।
इसको देखते हुए आपसे सवाल है, क्या झारखंड का विकास हो पाएगा या नेता लोग झारखंड को बारी बारी से लुटेगा? अपनी राय कमेंट में जरूर दें। यदि आपको ऐसे ही मुद्दे पर चर्चा करने में पसंद है तो हमें NH Jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जोहार।